तो आज है दिवाली और दिवाली हम जारे अभी मार्केट का कुछ सौपिंग दिखाते हैं तो आज जाएंगे सुबह और वहां का वीडियो आपको दिखाते हैं तो चली फ्रेंग सब्सक्राइब कि मृत रोख पहुं रही हैं तो हम लोग मार्केट पोर्च चुके हैं और मार्केट कभी देख सकते हैं काफी सब्सक्राइब भीड़ और यहां पर दिख सकते किन तरहガी मिल रहे हैं बहुत तरहrome psych rich पूजा की रश्मी गनिस की मूर्ती और पूजा की बहुत सारे समान बगर यहां पर मिल रहते हैं और काफी ज़्यादा लोग यहां पर देख रहे होंगे मार्कित में घंडः सब्साल पर हैं तो अब हम लोग आज चुके हैं रहे हैं ब्लूहक में अवा देख सकते काफीछद यहां पर विर लगी म about तब यहां पे काफी में दो पर दो तो कॉसिक जब जा रहे लेने के लिए तो यहां से हमने स्वीट्स कछोड़ी और बालुसाय सबजी यह सब फ्लडू बगएरा ले लिए हैं अभी हम लोग जा रहे हैं यहां से और पूजा को कुछ थोड़ों सामान भी लेना है और यहां पर कॉसिक जी और यहां पर करीपा बैटे वे थी तो यहां पर एक रोट बना था यह सौट कट रोट तो इसी रोट से मलोग गए थे तो यह रोट बहुत ही सुन्दर लग रहा था सोच आप लोग के साथ भी शियर किया जाए तो कुछ सबजी वगएरा टमाटर वगएरा लेने के बाद हमने धन्या पत्तर हरीमेश ले लिया है फिर वहां से कड़ी वाला तेल लिया है और यहां से मैं गलश्मी गनीज का जो प्लॉट्स आता है कपड़ी आते हैं वह ले रहे थी यहां से तो यहां से हमने कुछ समान वगरा ले लिया है अब हमने पर पानी फल भी ले लिया है तो फ्रेंट्स हम लोगा थोड़ा थोड़ा सॉपिंग हो चुका है अभी हम लोग चलेंगे घर और यहां पर देखे करीपा कैसे लग रही है कॉमेंट्स में जरूर बताईएगा तो फ्रेंट्स हम लोगा सॉपिंग हो चुका है और अभी हम लोग चलते हैं घर घर जाके अभी और भी बहुत सारा काम है तो चलिए चलते हैं तो यहां पर गोशिख जी और को रीपा यहां पर बैठे हुए हैं अब देख सकते हैं और मैंने कमल भी खरीदा है अब जाए तो मारकेस से मने कच्छोड़ी और सबजी और बालुसाइद लाएं थे और लड़ू गए लाएं थे वह पूजा के लिए तो अभी हम लोग कोशल और कृपा को नास्ता करने के लिए देंगे तो यहां पर कोशल और कृपा बैठ चुके हैं नास्ता करने के लिए तो हम लोग में बेंगॉली में आलपुना दिया जाता है लक्षभी पूजय में तो वही मैं स्टार्ट कर चुके हैं लेकर धिने के लिए चाबल को विंगो के रखा जाता है इसकी नास्ता को पेस्ट रेड़ी करकी तो यह पर मैं मैं दर्वाजा पे दे रही थी तो इस तरह से तो मैं करी थे मुझे देखे कोशल क्रिफा भी जित करने लगे कि मुझे भी करना है मुझे भी इस तरह से बनाना है तो इन लोगों को कहा कि चलिए अपर पेंटिंग ब्रस लेकि आओ और लग जाओ तो अभी दोनों लग गए हैं काम पे और देखे मेरे हल्फ कर हैं तो कैसे करें हैं या पॉमेंट्स में बताईएगा तो मैं बहुत सा डिजाइन बगरा भूल चुकी हूं पहले मैं बहुत सा अच्छा सा डिजाइन बनाती थी देकिन जैसा भी है थोड़ा बहुत काम चलने के लाइक बना लेती हूं तो यह देखिए मैंने यहां फ्लावर बनाया है ओर यहां यहां पर को़ौ के इसले नहीं है लुद्धा बना रही मागप अज़ भी हमने कर दिया है जो तोसी मच बना हुआ था तो वहाँ पर हमने थोड़ा उस्ट इस से डिजाइन कर दिया है कि ताकि तोड़ा अच्छा लगे तो फ्रेंड्स यहां देख रहे हैं दिवाली के तैयरी और यहां अलपुना दिया जा रहा है इसमें तीनों लग चुके हैं सभीता कॉशल्स और छोटी कृपा भी लगी वी है तीनों मिलके हाथ में ब्रश लेके डिजाइन कर रहे हैं अलपुना बना रहे हैं और यह देख रहे हैं तीनों मिलके काम कर रहे हैं एक साथ यहां तीन तीन पेंटर हम लोग के घर में आ चुके हैं एक बड़ा पेंटर एक मजला पेंटर और एक छुटका पेंटर और आप द है बन चुका है और यह बहुत सुन्दर से बनाया गया है पुरा round shaped का काफ Baptist संदर से design किया गया है इसको बनाने में लगो 30 40 minutes लग गया है और यह और यह का अलपुना यह भी देख रहे हैं यह भी बनाया यह गेट के पास है इसको भी बनाया गया है सभीता के द्वारा और इसमें help किया कोशल कृपा यहां देखिए तीनों पेंटर अपना ब्रश लिए वे और चारों तरफ डिजाइनिंग किया जा रहा है इलो के द्वारा यह जो छोटा सा पेंटर आई है तो काफी एक्साइटेड है डिजाइन बनाने के लिए और यह देखिए मैं भी लोग के साथ जोइन कर लिया हूं मालूम नहीं कि यह सरकल बनेगा या ट्राइंगल बनेगा या स्कॉयर बनेगा लेकिन ब्रश लेके मैं भी बैठ चुका हूं देखता हूं किस तरह का डिजाइन बनता है कॉशल और क्रिपा हेल्प कर लिए मुझे यह जो हम लोग जिससे डिजाइन करें वह चावल को ग्रेंड करके पाउडर करके इसको केस्ट करके बनाया गया है और उसी से हम लोग उसका कररिंग किया जा रहे हैं तो यहां फ्रेंड्स देख रहे हैं सभीता डिजाइन बना रही है और यह हम लोग का में इंट्रेंस के उपर सीरी के उपर डिजाइन गया और यह जो पर्दा का कटेंस का कपड़ा देख रहे हैं कलर यह सभीता खुद चूज की है बहुत ब्यूटिफुल कलर और स्वीट कलर है यह पिंग कलर का बेड़ शीट का साथ कॉमिनेशन करके यह चूज की हुए कलर और यह भी डिजाइन बना रहे हैं उपर से फ्लावर से इसको रेक्रेशन भी किया गया दिवाली के लिए और यहां दू काटेंस लिया गया और बेड़ शीट का भी सेम पिंग कलर का भी चूज किया गया और यह देखिए उपर से फ्लावर्स भी लगाया गया है दिवाली के और यह हम लोग का गार्डिन का कुछ वेजिटेबल्स यह करेला है हुआ है यह और यह पापा ही लगाए थे सीड से हुआ है काफी बड़ा सा साहिच का इस तरह का वेजिटेबल समलप गार्डिन में बहुत सारा वेजिटेबल समलप लगाए हुए है और यह चोटा सा देखिए यहां भी आमलों का करेल लगा हुआ है चोटा सा साहिच का है इस साथ में प्लावर है तो घर आने के बाद मैं पर सबको खाना खिला रही कि अच्छे लगे तो प्लेस लाइक शेयर और सब्सक्राइब थैंक यू फूर वाचिक मैं वीडियो मिलते नेक्स वीडियो के साथ तर तक लिए टेक किया अब